Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार फर्स्ट पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने 33 मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें 34 नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, कुल 75 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। अगर आपने पिछले 33 मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा 1st Grade Model Paper 2024 के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना 34 नंबर का मॉडल पेपर। देखिए, पहला प्रश्न है,
कौन से गुप्तकालीन अभिलेख में कृष्ण व देवकी का उल्लेख है? कौन से गुप्तकालीन अभिलेख में कृष्ण व देवकी का उल्लेख है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों स्कंदगुप्त का, स्कंदगुप्त का भीतरी स्तंभ लेख में कृष्ण व देवकी का उल्लेख है, मिलता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। 2 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे देखिए सेकंड नंबर का प्रश्न है, भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन थे? भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन थे? तो दोस्तों कौन थे अब्दुल हमीद लाहौरी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल हमीद लाहौरी ये शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार था। ठीक है, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है पादशाहनामा। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार था ये। तो यहाँ पर अपना इसमें 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 3 नंबर का प्रश्न है, चित्रकला की मुगल कलम भारतीय लघु चित्रकला की रीढ़ है, निम्नलिखित में से किस कलम पर मुगल चित्रकला का प्रभाव नहीं पड़ा? बताइए। चित्रकला की मुगल कलम भारतीय लघु चित्रकला की रीढ़ है, निम्नलिखित में से किस कलम पर मुगल चित्रकला का प्रभाव नहीं पड़ा? तो दोस्तों देखिए पहाड़ी पर पड़ा है, राजस्थानी पर पड़ा है, कांगड़ा पर पड़ा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कालीघाट पर है वो नहीं पड़ा। 4 नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 4 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए 1857 के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। 1857 के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना कौन सी थी? तो दोस्तों पहली घटना थी वो थी दोस्तों सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, ये दोस्तों अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। दोस्तों 11 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली से मेरठ है से यानी कि दिल्ली में दोस्तों मेरठ से आए सिपाहियों के दस्ते ने मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय से यह अपील की कि वह सम्राट बनकर इन सिपाहियों का नेतृत्व स्वीकार करे। यानी कि उनका पहली पहला कार्य या पहली घटना क्या थी कि दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके भेजा गया। तो कहां पर भेजा गया? तो दोस्तों ये भेजा गया था बांकीपुर जेल में, बांकीपुर जेल में भेजा गया था दोस्तों। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों सिक्स नंबर का प्रश्न है, निम्न महापुरुषों में कौन भारतीय जागृति का जन कहलाता है? बताइए, निम्न महापुरुषों में कौन भारतीय जागृति का जन कहलाता है? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तों राजा राम मोहन राय। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक है, आधुनिक भारत के पिता, प्रथम आधुनिक पुरुष, युगदूत के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो यहाँ पर अपना दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। सात नंबर का प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ पिचासी में महासचिव कौन था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ पिचासी में महासचिव कौन था? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तों A O Hume. A O Hume है, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महासचिव थे। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। महासचिव यानी कि सचिव थे ये, ठीक है, और इन्होंने ही कांग्रेस का गठन किया था। आगे देखिए दोस्तों अपने इसमें आठ नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? निम्नलिखित में किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसने यानी कि जिसमें परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? तो दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, जो स्वदेशी आंदोलन हुआ था, ठीक है, उसमें दोस्तों देखिए स्वदेशी आंदोलन तथा विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के लिए बंगाल से बाहर प्रसार को लेकर कांग्रेस में दोस्तों उग्रपंथी और नरमपंथी में मतभेद हो गया था, ठीक है, और जिसके परिणाम स्वरूप इन दोनों का क्या हुआ था, उद्भव हुआ था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए नौ नंबर का प्रश्न है, गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ है। गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ क्या है? तो अहिंसा का अर्थ है दोस्तों सत्य की प्राप्ति का रास्ता। सत्य की प्राप्ति का रास्ता, ये दोस्तों अहिंसा का अर्थ है। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है असहयोग आंदोलन के समय। असहयोग आंदोलन के समय दोस्तों एक वर्ष में स्वराज का नारा दिया था किसने? गांधी जी ने। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभिनव भारत का गठन किया था। क्रांतिकारियों का यानी कि क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभिनव भारत का गठन है वो किसने किया था? तो दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, अभिनव भारत का जो गठन है वो वी डी सावरकर ने किया था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। अब वी डी सावरकर की फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों विनायक दामोदर सावरकर, ये इनकी फुल फॉर्म है, ठीक है। उन्नीस सौ चार में एक गुप्त सभा जिसका नाम था अभिनव भारत आ, का गठन भी किया था इन्होंने, ठीक है। आगे देखिए, यहाँ पर बारह नंबर का प्रश्न है, इतिहास में टाटा टोपे को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि इस सजा के लिए किसने स्वीकृति दी और किसने पुष्टि की, ये कथन किसने कहा था? दोस्तों ये कथन है वो किसने कहा था? ये कथा था, कथन कहा था दोस्तों कैप्टन सोवर्स ने कथन कहा था। ये किसने कहा था? कैप्टन सोवर्स ने ये कथन कहा था। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंध नहीं था? यानी कि किसका संबंध है वो महंत प्यारेलाल, ठीक है, प्यारेलाल है ये, प्यारेलाल हत्याकांड से संबंध नहीं था। तो दोस्तों देखिए प्यारेलाल हत्याकांड के अंदर रामकरण का संबंध था, ठीक है, मोहनलाल जालोरी, तो दोस्तों मोहनलाल नहीं हीरालाल जालोरी का संबंध था, ठीक है, और ठाकुर केसरी सिंह बारट का भी संबंध था, सोमदत्त लहरी का भी संबंध था, ठीक है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोहनलाल जालोरी का संबंध नहीं था, हीरालाल जालोरी का संबंध था, ठीक है। आगे देखिए इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, नारायणी देवी वर्मा किस वर्ष राज्यसभा की सदस्य बन गई थी? बताइए। तो दोस्तों नारायणी देवी वर्मा है, ये कौन से वर्ष में राज्यसभा की सदस्य बनी थी? राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सतहत्तर में, सॉरी उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ सत्तर में। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए संप सभा की स्थापना किसने की? दोस्तों संप सभा की जो स्थापना है वो की थी गोविंद गिरी ने। कब की थी? अठारह सौ तिरासी में की थी, भीलों को संगठित करने के लिए। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए देखिए पंद्रह प्रश्न सामान्य ज्ञान से संबंधित, ठीक है, और अब जो प्रश्न यहाँ पे पूछे जा रहे हैं पांच प्रश्न, वो दोस्तों आपको राजस्थान ज्योग्राफी के देखने को मिलेंगे, ठीक है। देखिए राजस्थान के पश्चिमी मरु प्रदेश का अंग नहीं है। राजस्थान के पश्चिमी मरु प्रदेश का अंग कौन सा नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए नागौर उच्च भूमि, घग्गर मैदान, विंध्य कगार भूमि, गोडवाड भूमि भूमि। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विंध्य कगार भूमि। तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये हाड़ौती क्षेत्र का भाग है दोस्तों ये, तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, प्राकृतिक एवं भौतिक स्वरूप निम्न में से राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बालू का स्तूप मुक्त है? प्राकृतिक एवं भौतिक स्वरूप निम्न में से राजस्थान में कौन सा क्षेत्र बालू का स्तूप मुक्त है? तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों फलोदी पोखरण। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, फलोदी पोखरण, ठीक है, ये बालू का स्तूप मुक्त है। तो यहाँ पर है चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, जलवायु मावठ वर्षा जिनसे होती है। तो दोस्तों यहाँ पर सीधा सा मैं आपको बोलूँ कि जो मावठ वर्षा है ये किन से होती है? तो ये पश्चिमी विक्षोभों से होती है। भूमध्य सागर में जो चक्रवात उठते हैं उनसे ये शीतकाल में वर्षा होती है और ये रबी की फसल के लिए लाभदायक होती है। तो यहाँ पर अपना तीन नंबर ऑप्शन राइट आंसर। उन्नीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में पाए जाने वाले खनिज जिप्सम, रॉक फॉस्फेट और पायराइट किस निर्माण में आवश्यक है? तो दोस्तों ये किस निर्माण में आवश्यक है? ये आवश्यक है दोस्तों रासायनिक उर्वरक के निर्माण में ये आवश्यक है। यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए बीस नंबर का प्रश्न है, वर्ष 2011 में निम्नलिखित में से कौन से दो जिले उनकी कुल जनसंख्या से सबसे कम अनुसूचित जाति प्रतिशत रखते हैं? बताइए, वर्ष 2011 में निम्नलिखित में से कौन से दो जिले उनकी कुल जनसंख्या उनकी कुल जनसंख्या से सबसे कम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत रखते हैं? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बीकानेर और नागौर। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बीकानेर और नागौर। 21 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राज्यसभा से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? कौन सा एक सही है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए राज्यसभा का विघटन नहीं होता, बिल्कुल सत्य बात है दोस्तों, राज्यसभा एक स्थायी सदन है और इसका विघटन है वो नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पहला ही कथन सत्य हो गया तो अपने को बारह आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, बाकी के सारे आगे गलत दे रखे हैं। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्राय किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो दोस्तों राज्य में जो राष्ट्रपति शासन है ये किसके यानी कि किसकी सलाह पर किया जाता है ये? तो दोस्तों देखिए, अनुच्छेद 356 के तहत राज्य में राष्ट्रपति शासन गवर्नर यानी कि राज्यपाल की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा लागू किया जाता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा गवर्नर। तो यहाँ पर सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, योजना आयोग का अंत किस प्रधानमंत्री ने किया? तो दोस्तों योजना आयोग का जो अंत है ये नरेंद्र मोदी ने किया था दोस्तों, ठीक है। इसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारत का संविधान निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत एक निर्वाचन आयोग का प्रावधान करता है? तो निर्वाचन आयोग का प्रावधान है वो कौन से अनुच्छेद में आपको देखने को मिलेगा? राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 324 में। अनुच्छेद 324 में दोस्तों निर्वाचन आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 25 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, किसी दल को राष्ट्रीय दल के रूप में स्वीकृति तब मिलती है जब वह, किसी दल को राष्ट्रीय दल के रूप में स्वीकृति तब मिलती है जब दोस्तों 2% लोकसभा सीटें तीन राज्यों में जीती हों, ठीक है। तो यहाँ पर अपना पहला नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे 10% की जगह 6% होता है, तो बाकी इसमें सारे गलत दे रखे हैं, ठीक है। पहला नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही। 26 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, न्यूपा। अब जो 15 प्रश्न है वो शैक्षिक प्रबंधन से संबंधित है। न्यूपा राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय का मुख्य कार्य क्या है? तो मुख्य कार्य क्या है? तो दोस्तों यहां पर देखिए, योजना एवं विकास, योजना एवं विकास, ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुख्य कार्य यही है। न्यूपा की स्थापना केंद्रीय मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा की गई है और यह शैक्षिक प्रबंधन योजना में एक सर्वोच्च निकाय है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा योजना एवं विकास, सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, इमिस का पूरा नाम क्या है? दोस्तों इमिस का पूरा नाम क्या है यहाँ पे आप सभी को पता होगा। दोस्तों देखिए यहाँ पर educational management information system, educational management information system, ये इमिस का पूरा नाम है। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 28 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए इमिस के प्रमुख कार्य हैं। इमिस के प्रमुख कार्य क्या है दोस्तों? इमिस के प्रमुख कार्य हैं, देखिए इसमें आरटीई शिक्षा अधिकार 2009 को मजबूत बनाना, प्रारंभिक शिक्षा से संबंधित विश्लेषणात्मक रिपोर्ट तैयार करना, यूडाइस के माध्यम से शैक्षिक सूचनाएं एकत्रित करना, तो ये सभी हैं, ये इमिस के कार्य हैं, ठीक है।
साक्षरता कार्यक्रमों की समीक्षा करना ये भी कार्य है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सभी, द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, विद्यालय प्रबंधन समिति का सचिव किसे नियुक्त किया जाता है? विद्यालय प्रबंधन समिति का जो सचिव है वो किसे नियुक्त किया जाता है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो है संस्था प्रधान को नियुक्त किया जाता है। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए तीस नंबर का प्रश्न है, विद्यालय विकास एवं प्रबंधन समिति यानी कि एसडीएमसी का अध्यक्ष कौन होता है? विद्यालय विकास एवं प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? इसका अध्यक्ष होता है दोस्तों संस्था प्रधान। इसका भी अध्यक्ष कौन होता है? संस्था प्रधान। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। एसडीएमसी में दोस्तों कुल तेईस सदस्य होते हैं, ठीक है, और इनका अध्यक्ष कौन होता है? प्राचार्य यानी कि प्रधानाध्यापक या संस्था प्रधान आप बोल सकते हैं। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। इकतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, सैनिक स्कूलों का आदर्श वाक्य क्या है? सैनिक स्कूलों का आदर्श वाक्य है शीलम परम भूषणम। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विद्यालय प्रबंधन प्रक्रिया के अंग है। विद्यालय प्रबंधन प्रक्रिया के अंग हैं, तो यहाँ पर देखिए संगठन है, नियोजन है, नियंत्रण है, तीनों ही है। तो यहाँ पर राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। The number option बिल्कुल सही। तैंतीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान में शैक्षिक प्रशासन की दृष्टि से मंडल है। राजस्थान में शैक्षिक प्रशासन की दृष्टि से मंडल हैं, तो यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें नौ मंडल हैं। दोस्तों कितने मंडल हैं? नौ मंडल हैं। तो यहाँ पर the number का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सिर्फ यही याद रखना है कितने मंडल हैं, नौ। आगे देखिए, मनु ने अध्यापक को किसका रूप माना है? मनु ने अध्यापक को किसका रूप माना है? तो ये माना है दोस्तों ब्रह्मा का, ब्रह्मा का रूप माना है दोस्तों। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पाठशाला समाज का लघु रूप है किसने कहा? पाठ पाठशाला समाज का लघु रूप है किसने कहा? तो दोस्तों ये कहा किसने? तो ये जॉन डीवी ने कहा है। किसने कहा है? जॉन डीवी ने। यहाँ पर बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जॉन डीवी। आगे देखिए, शाला मानचित्रण की शुरुआत कब हुई? शाला मानचित्रण की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों ये उन्नीस सौ तिरसठ में शाला मानचित्रण की शुरुआत हुई। तो यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक वर्ष में विद्यालय प्रबंधन समिति की साधारण सभा की न्यूनतम कितनी बैठकें अनिवार्य है? एक वर्ष में विद्यालय प्रबंधन समिति की साधारण सभा की न्यूनतम कितनी बैठकें अनिवार्य है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए चार बैठकें अनिवार्य है न्यूनतम। तो यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान में बच्चों का लक्षित आयु वर्ग क्या है? तो बच्चों का लक्षित आयु वर्ग है वो है दोस्तों चौदह से अठारह वर्ष। तो यहाँ पर छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पांचवा क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान स्थापित किया गया है, तो ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? ये दोस्तों शिलोंग में स्थापित किया गया है। The number option right answer. आगे देखिए, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य हैं, तो दोस्तों राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य हैं तो वो है दोस्तों इसमें एक, तो ये आप पे ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
इकतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए दोस्तों, राजस्थान में उद्योगों के संबंध में सही नहीं है। उद्योगों के संबंध में कौन सा सही नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना 2014 बिल्कुल सही है, राजस्थान स्टार्टअप पॉलिसी 2015 ये भी बिल्कुल सही है, Rajasthan micro and small enterprises scheme 2015 ये भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का option, Rajasthan stand up policy 2016। अब आपको ये बताना है कि ये पॉलिसी है ये कब लागू की गई थी, कमेंट में आपको बताना है। आपका आज का ये गृह कार्य है। यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बयालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों अपने को यहाँ पे तीन कथन दे रखे हैं, अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। ठीक है, देखिए स्किल इंडिया मिशन में कौशल प्रदाता के रूप में राजस्थान की तीसरी बार गोल्ड ट्रॉफी प्राप्त हुई है। राजस्थान की तीसरी बार गोल्ड ट्रॉफी प्राप्त हुई है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, राजस्थान कौशल विकास विश्वविद्यालय स्थापित करने वाला राजस्थान, राजस्थान है वो प्रथम राज्य है, बिल्कुल सही है। ई ग्रास, ई धरती, ई पंजीयन का संबंध कौशल विकास विभाग से है, ये गलत हो जाएगा, इसका संबंध है वो कौशल विभाग से नहीं है। इसमें सिर्फ दो ही सही है, कौन सा? पहला और दूसरा। कौन सा सही है? पहला और दूसरा। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। आगे देखिए तियालीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? निम्न में से कौन सा कथन है वो इसमें सही है वो अपने को यहाँ पर बताना है। यहाँ पर देखिए इसमें देखिए दोस्तों, मेधावी बालिकाओं को प्रोत्साहन देने वाली पद्मश्री योजना एक लाख है, बिल्कुल सही है। फाइटर जेट उड़ाने वाली देश की प्रथम महिला मोहना सिंह झुंझुनू की से हैं, ये भी बिल्कुल सही है। गो वंश संरक्षण के लिए नापासर बीकानेर में है, बीकानेर में गो अभ्यारण्य स्थापित होगा, ये भी बिल्कुल सही है। तीनों ही कथन सही है। यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, जिसमें एक दो तीन दे रखा है। आगे देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान सरकार के किस विभाग में सार्वजनिक सहभागिता परियोजना में राज्य सरकार के प्रयासों के साथ समन्वय के लिए नोडल एजेंसी के रूप में सार्वजनिक निधि सार्वजनिक निजी सहभागिता सेल का गठन किया गया है? राजस्थान सरकार के किस विभाग में सार्वजनिक सहभागिता परियोजना में राज्य सरकार के प्रयासों के साथ समन्वय के लिए नोडल एजेंसी के रूप में सार्वजनिक निजी सहभागिता सेल का गठन किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आयोजना विभाग में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आयोजना विभाग में, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए
45 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राज्य सरकार ने चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना का नाम बदलकर क्या रखा गया है, बताइए क्या रखा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना। मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों,
ग्रामीण डाकघरों के कायाकल्प तथा डिजिट डिजिटलीकरण हेतु कौन सी योजना शुरू की गई है? तो दोस्तों कौन सी योजना है वो शुरू की गई है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ग्रामीण डाकघरों में, ग्रामीण डाकघरों के कायाकल्प तथा डिजिटलीकरण हेतु कौन सी योजना शुरू की गई है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दर्पण योजना। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हाल ही में जारी climate smart cities assessment framework की सूची में राजस्थान के किस जिले में, यानी कि राजस्थान के किस जिले को तीसरा स्थान मिला है, यानी कि तीसरा स्थान प्राप्त किया है कौन से जिले ने? तो ये किया है दोस्तों उदयपुर ने। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उदयपुर ने। ठीक है, आगे देखिए, हाल ही में पूर्वोत्तर राज्यों में से एक राज्य की राजधानी को आवास तथा शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा सोवा स्मार्ट सिटी घोषित किया गया है, वह राज्य कौन सा है? तो दोस्तों सोवा स्मार्ट सिटी किसे घोषित किया गया है? ये किया गया है दोस्तों, बताइए, अच्छा प्रश्न है ये, राइट आंसर हो जाएगा मेघालय को। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 49 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, Gandhian constitution for free India पुस्तक है वो किसने लिखी? तो दोस्तों ये पुस्तक लिखी थी किसने? श्रीमन नारायण अग्रवाल ने ये पुस्तक लिखी थी दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। एक तरफ लेखक हैं, दूसरी तरफ पुस्तकें हैं, अपने को बताना है कि कौन सी पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई। देखिए थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, इसमें सारी आ जाएंगी। देखिए अतुल कोहली, दोस्तों अतुल कोहली ने कौन सी पुस्तक लिखी? तो इन्होंने पुस्तक लिखी थी दोस्तों the success of India's democracy, इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी। ग्रेनविल आइंस्टीन ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो दोस्तों इन्होंने लिखी थी working a democratic constitution a history of the Indian experience, ठीक है, ये पुस्तक लिखी थी। और पेंडेरल मून ने, पेंडेरल मून ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? इन्होंने लिखी थी दोस्तों डिवाइड एंड क्विट, ठीक है। और एनल ग्लेडहिल ने लिखी थी दोस्तों the Republic of India development of its laws and constitution. तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों दो चार एक तीन, दो चार एक तीन इसमें अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए अब पांच प्रश्न साइंस से संबंधित पूछे जाएंगे। आगे देखिए इसमें एंजाइम होते हैं दोस्तों, एंजाइम होते हैं तो ये जैव उत्प्रेरक होते हैं, तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जैव उत्प्रेरक। बावन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, यदि कार्बन में कार्बन परमाणु की संख्या तीन है तो पूर्व लगन होगा। तो दोस्तों पूर्व लगन क्या होगा? तो वो होगा दोस्तों प्रोप। क्या होगा? प्रोप होगा। तो यहाँ पे अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन। आगे देखिए कार्य का मात्रक है, कार्य का मात्रक क्या है? तो दोस्तों कार्य का मात्रक जूल। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कार्य का मात्रक क्या है? जूल। आगे देखिए सर्वाधिक कार्बन की मात्रा उपस्थित होती है, सर्वाधिक कार्बन की मात्रा उपस्थित होती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एंथ्रेसाइट में। ठीक है, एंथ्रेसाइट में सर्वाधिक कार्बन की मात्रा होती है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। पीट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और एंथ्रेसाइट, ये चार प्रकार के कोयले होते हैं। आगे देखिए, किसी पारिस्थितिकीय तंत्र के संतुलन की मापक इकाई है, किसी पारिस्थितिकीय तंत्र के संतुलन की मापक इकाई है तो वो मापक इकाई कौन सी है, तो वो है दोस्तों इसमें प्रजाति। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए छप्पन नंबर का प्रश्न है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको पंद्रह प्रश्न हैं वो रीजनिंग और मैथ के देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो टोटल हो जाएंगे इसमें, सॉरी इसमें दस प्रश्न है, दस प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे इसमें, सॉरी छप्पन से लेके और दोस्तों पैंसठ तक। ठीक है, दस प्रश्न आपको रीजनिंग और मैथ के देखने को मिलेंगे, यानी कि सीधा सा आप लगा सकते हैं पांच रीजनिंग के पांच मैथ के। ठीक है, उसके बाद में पांच क्वेश्चन हिंदी के और पांच क्वेश्चन इंग्लिश के। ठीक है, देखिए यदि एक जनवरी 2007 को सोमवार था तो इकतीस दिसंबर को कौन सा दिन होगा? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सीधा सा मैं आपको यहाँ पे बोलूं तो देखिए सामान्य वर्ष का पहला दिन और अंतिम दिन एक ही होता है। तो एक जनवरी 2007 को सोमवार था तो इकतीस दिसंबर 2007 को भी क्या होगा, सोमवार ही होगा। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सत्तावन नंबर का प्रश्न है, एक मीटिंग में दस व्यक्ति उपस्थित थे, मीटिंग के अंत में सभी ने एक दूसरे से हाथ मिलाया, कुल कितनी बार हाथ मिलाया? तो दोस्तों ये अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों सीधा सा आप मैं इसको ऐसे भी बोलूँ कि टोटल व्यक्ति कितने थे, दस, दस में से एक माइनस कीजिए नौ बटे दो। ठीक है, यहाँ पर कितने पैंतालीस बटे सॉरी नब्बे बटे दो, तो कितना आ जाएगा पैंतालीस बार हाथ मिलाया। तो यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, टोटल दस, दस व्यक्ति हैं तो आप एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस नौ प्लस दस, ऐसे दस को आप जोड़ दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल जोड़ोगे तो पैंतालीस आ जाएगा। आगे देखिए अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अंक पांच के विपरीत होगा? तो दोस्तों पांच के विपरीत एक भी नहीं होगा, दो भी नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक भी ऑप्शन काट दीजिए और दो भी ऑप्शन काट लीजिए, ये क्योंकि ये दोनों पास वाले हैं। आठ भी नहीं होगा क्योंकि आठ पलक होता ही नहीं है। यहाँ पे चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए न्यूज़पेपर का संबंध प्रेस से है तो क्लोथ का संबंध किससे है? तो दोस्तों क्लोथ का, न्यूज़पेपर का संबंध, न्यूज़पेपर है वो कहाँ छपते हैं, प्रेस में, और क्लोथ यानी कि कपड़े, तो दोस्तों कपड़े है वो मॉल में बनता है, या सॉरी मील में बनता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही, मील में। देखिए साठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए देखिए प्रश्न को पढ़िए एक बार, प्रश्न में ही आपको देखने को मिलेगा कुछ जो कुछ है। देखिए निम्नलिखित दिए गए प्रत्येक प्रश्न की प्रत्येक प्रश्न के अंकों की एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद गलत है, जिसे श्रृंखला के नीचे दिए गए चार विकल्पों में से एक के रूप में दर्शाया गया है। प्रत्येक श्रृंखला में स्थित उस पद को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए साठ नंबर प्रश्न है, बावन, पच्चीस, छत्तीस, तिरसठ, चौहत्तर, सैंतालीस, छप्पन, पिचासी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बावन दे रखा है, ठीक है, जैसे बावन दे रखा है तो बावन को उल्टा कर दिया यानी कि पच्चीस लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। उस ठीक उसी प्रकार यहाँ पे छत्तीस है तो छत्तीस में छत्तीस को उल्टा किया तो तिरसठ हो गया, चौहत्तर को उल्टा किया तो सैंतालीस हो गया, और छप्पन को उल्टा किया तो दोस्तों यहाँ पर पैंसठ आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे पिचासी दे रखा है जो कि गलत दे रखा है। अपने को यहाँ पे कौन सा पद गलत है वो ही यहाँ पर अपने को बताना था, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा पिचासी गलत है इसमें, तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किसी कूट भाषा में रोड को यू आर जी डी लिखा जाता है तो एस डब्ल्यू ए एन को उसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए रोड, ठीक है, आर है वो अट्ठारह नंबर पे, ओ है वो पंद्रह नंबर पे, ए है वो एक नंबर पे और डी है वो चार नंबर पे, ठीक है। तो you R G D, U है वो दोस्तों इक्कीस नंबर पे है, आर अट्ठारह नंबर पे है और यहाँ पे डी है वो चार नंबर पे है और जी है वो दोस्तों सात नंबर पे है, यानी कि इनमें सब में क्या हो रहा है, प्लस तीन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एस में भी तीन जोड़ेंगे तो एस में तीन जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, वी आ जाएगा, और डब्लू में तीन जोड़ेंगे तो जेड आ जाएगा, ए में तीन जोड़ेंगे तो डी आ जाएगा, एन में दोस्तों तीन जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, तो क्यू आ जाएगा इसमें, ठीक है। इसको यू ओ की जगह आप यहाँ पे क्यू कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, वी जेड डी क्यू इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों नौ इंटू चौबीस भाग छः प्लस छः बटे बारह भाग चार इंटू दो, ये तो सभी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर सीधा सा है, यहाँ पे देखिए चौबीस में छः का भाग दिया तो कितना आ गया, तो दोस्तों छः चौको चौबीस, ठीक है। तो यहाँ पर इसको सोल्व करोगे तो सीधा सा आपका राइट आंसर आ जाएगा, सात आएगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए पाँच सौ सॉरी पंद्रह सौ का कितने प्रतिशत प्लस पचास पाँच सौ होता है, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पंद्रह सौ का आप तीस प्रतिशत निकालिए, ठीक है। पंद्रह सौ का तीस प्रतिशत होता है चार सौ पचास, और चार सौ पचास में पचास जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है तो आप ऑप्शन उठा के भी कर सकते हैं, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। चौसठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, एक बनिया तेरह पॉइंट पचास रुपये प्रति किग्रा की दर से अस्सी किग्रा चावल तथा साठ रुपये प्रति किग्रा की दर से एक सौ बीस किग्रा चावल खरीद कर दोनों को मिला देता है। मिश्रण को वह किस दर से बेचे कि उसे बीस प्रतिशत का लाभ हो।
तो दोस्तों यहाँ पर देखिए क्रय मूल्य यहाँ पर दे रखा है दोस्तों अस्सी रुपये और तेरह रुपये प्रति किग्रा है। तो यहाँ पे अस्सी इंटू तेरह पॉइंट पचास प्लस एक सौ बीस इंटू सोलह, इनको कर दीजिए, आपस में जोड़ लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों इनको जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, तीन हज़ार, ठीक है, तीन हज़ार आ गया। और अब यहाँ पे देखिए प्रति किग्रा क्रय मूल्य तीन हज़ार बटे दो सौ, तो कितना आ जाएगा पंद्रह। और दोस्तों यहाँ पे प्रति किग्रा विक्रय मूल्य पंद्रह इंटू एक सौ बीस बटे सौ करोगे तो अट्ठारह आ जाएगा, अट्ठारह रुपये प्रति किग्रा इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दो बेलनों की आधार त्रिज्या दो अनुपात तीन के अनुपात में है और उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, उनके आयतनों का अनुपात होगा। तो दोस्तों उनके आयतनों का अनुपात है वो कितना होगा, दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस अनुपात सत्ताईस, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बीस अनुपात सत्ताईस, ठीक है। आगे देखिए अब हिंदी के प्रश्न आ गए दोस्तों पांच। यहाँ पर देखिए अत्यावश्यक का सही संधि विच्छेद है, अत्यावश्यक का सही संधि विच्छेद कौन सा है, तो वो है दोस्तों अति प्लस आवश्यक है। यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए जनता ने नेताजी की बुराइयों को बेपर्दा कर दिया, तो यहाँ पर अंडरलाइन है बेपर्दा, ठीक है। अब बेपर्दा के अंदर कौन सा उपसर्ग है, यहाँ पे उपसर्ग में ऑप्शन दे रखा है, तो सीधा सा आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उपसर्ग के बारे में पूछा गया है। यहाँ पर उपसर्ग है वो बे उपसर्ग है और बे है ये विदेशी उपसर्ग है, ठीक है, जैसे बेईमान, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे देखिए स्थूल शब्द का विलोम क्या होगा, स्थूल शब्द का विलोम है वो दोस्तों सूक्ष्म होगा, तो यहाँ पर द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अर्थ भेद अपने को यहाँ पर बताना है, अंश का मतलब क्या होता है और इस अंश का मतलब क्या होता है। दोस्तों देखिए इस अंश का मतलब होता है कंधा, ठीक है, और इस अंश का मतलब होता है हिस्सा, तो यहाँ पर ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तुम खा रहे हो वाक्य में सहायक क्रिया है, तुम खा रहे हो वाक्य में सहायक क्रिया कौन सी है, तो इसमें रहे, रहे है क्या है, ये सहायक क्रिया है, तो यहाँ पर छह नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अब पांच प्रश्न इंग्लिश से संबंधित है, यहाँ पे अंडरलाइन वर्ड क्या है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए he lay on the floor naked, तो यहाँ पर जो ले दे रखा है ये दोस्तों क्या है, तो ये देखिए इंट्रांसिटिव वर्ब है, ये इंट्रांसिटिव वर्ब है, तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए fill in the blanks with appropriate determiners, determiners अपने को यहाँ पर भरना है, दो खाली स्थान है। यहाँ पर देखिए if there are orange in the market please buy, तो यहाँ पर खाली स्थान में क्या आएगा, इसमें आएगा दोस्तों देखिए If there are any orange, इसमें क्या आएगा? एनी आएगा। In the market please buy, please buy some, क्या आएगा इसमें? सम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer A number option बिल्कुल सही। तिहत्तर नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, करेक्ट वर्ब अपने को यहाँ पर भरनी है। तो यहाँ पर देखिए one swallow not make a summer, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डज। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए चूज द करेक्ट आंसर अपने को यहाँ पर बताना है। यहाँ पे देखिए the author and the statesman arrived, arrived, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें हैव का प्रयोग होगा दोस्तों, हैव अराइव्ड आएगा इसमें। अब यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर अपने को बताना है। He says I went home on Monday, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए he says that he went home on Monday, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर आपने पिछले मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखें, और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।